Good morning everyone, मैं meenal pathak आपका हमारे शो करे योग रहे निरोग में स्वागत करती हूँ। आज विश्व योग दिवस के उपलक्ष्य पे हम आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन शो लेकर आए हैं, जिसमें हम आपको बहुत सरलता से होने वाले आसनों के बारे में बताएंगे और जो आपकी हेल्थ और आपकी वेलनेस का बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे। योग क्या है और इससे आपको कैसे फ़ायदा मिल सकता है? योग क्या है? योग का अगर आप आ, मतलब देखें तो इसका मतलब है union. It is about the union of your body, your mind and your soul. It is a journey. It is a journey of the self, through the self, to the self. जब आप योग करते हैं, आप अपना स्ट्रेस को बहुत रिलीव करते हैं, आप अपने नर्वस सिस्टम को स्ट्रेंथन करते हैं, आप अपने लिम्फेटिक सिस्टम को स्ट्रेंथन करते हैं, आप अपने पूरे physical सिस्टम को स्पिरिचुअल सिस्टम के साथ इन्वॉल्व करते हुए अपनी बॉडी को कम्प्लीटली रिलैक्स करते हैं। आइए हम स्टार्ट करते हैं कुछ बेसिक योगा पोजेस। उससे पहले हम कुछ स्ट्रेचिंग करेंगे और स्ट्रेचिंग करने से पहले हम डीप ब्रीदिंग करेंगे। डीप ब्रीदिंग करना बहुत ही इजी है, बहुत ही बेसिक है और ये आपको अलाइन करता है, आपकी पूरी बॉडी को अलाइन करता है, स्ट्रेस को रिलीव करता है और आप ये किसी भी टाइम कर सकते हैं। आपने अगर अपना नाश्ता 9 से 10 बजे किया है, 12 बजे के अराउंड आप फिर से डीप ब्रीदिंग कर सकते हैं। अगर आपका लंच 2 बजे हुआ है तो आप शाम को 4-5 बजे भी डीप ब्रीदिंग कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आपने डिनर एट ओ क्लॉक किया है तो आप सोने से पहले डीप ब्रीदिंग करके सो सकते हैं और ये जो हम कुछ स्ट्रेचेस यहाँ पर दिखाएंगे वो भी कर सकते हैं। आइए हम अपनी स्ट्रेचिंग से स्टार्ट करते हैं। अभी मैं जिस स्थिति में बैठी हूँ इसे कहते हैं वज्र आसन। We also call it thunderbolt pose. Vajrasana में मैं सीधा अपने एड़ी के ऊपर बैठी हूँ और अपने कमर को मैंने रीढ़ की हड्डी से सीधा रखा है। My spine is completely straight, there is no arch and there is no rounding. आप दिन में जब भी आपको समय मिले, आप जब बहुत टाइम तक चेयर में बैठते हैं तो आपकी मसल्स बहुत कॉन्स्ट्रिक्टेड हो जाती हैं और इनफैक्ट आपके घुटनों में पेन, एंकल्स में पेन, ये सब स्टार्ट हो जाता है क्योंकि आपकी आ, वो जो एक सिटिंग पोज है, sitting pose is actually like a new smoking, लेकिन ये sitting pose is not like a smoking. इस सिटिंग पोज में आपकी पूरी मसल्स को स्ट्रेच मिल रहा है। इनफैक्ट वज्रासन एक ऐसा पोज है जब आप खाने के बाद तुरंत कर सकते हैं क्योंकि इससे आपके स्टमक में, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्लड फ्लो होता है, तो आपके खाने को पाचन के लिए बहुत अच्छा ब्लड सर्कुलेशन मिलता है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप आ, किसी भी स्थिति में बैठ सकते हैं। आप सिंपल दंड आसन में बैठिए जिसमें आप स्ट्रेट करके अपनी टांगों को बैठ सकें। रीढ़ की हड्डी से स्ट्रेट बैठेंगे आप अपने दंड आसन में, या फिर आप वज्रासन में बैठ सकते हैं जैसे मैं बैठी थी, या फिर आप नॉर्मल टेबल टॉप पोजीशन से स्टार्ट कर सकते हैं। टेबल टॉप पोजीशन में क्या होता है कि आपके जो हाथ हैं वो आपके शोल्डर के नीचे होते हैं, आपके जो नीज हैं वो आपके हिप्स के नीचे होते हैं।
हम अपना सबसे पहला स्ट्रेच यहाँ पर करेंगे, which is cow and a cat stretch. इसके अंदर अभी जो मेरा स्टमक है वो मेरा कोर मसल अंदर की तरफ पुल्ड है। मैंने अपने स्पाइन को ढीला नहीं छोड़ा है, ना ही मैंने अपने स्पाइन को अंदर की तरफ खींचा है। जो हम स्ट्रेच करेंगे वो यही है। स्ट्रेच में हम cow and a cat stretch करेंगे। हम इनहेल करते हुए अपने लोअर एब्डोमिनल मसल्स को स्ट्रेच करेंगे, अपनी रीढ़ की हड्डी को पुश करते हुए ऊपर की तरफ देखेंगे। आइए हम cow and a cat stretch से स्टार्ट करते हैं। इसके लिए वार्म अप पोजीशन है। आप अपने टोज को अंदर की तरफ खींचते हुए पीछे की तरफ जाएंगे। तो इनहेल में आप प्रिपेयर करेंगे, एक्सहेल करते हुए आप पीछे की तरफ स्ट्रेच करें, फिर इनहेल करते हुए बैक, एक्सहेल करते हुए पीछे, इनहेल बैक, एक्सहेल पीछे, इनहेल बैक, एक्सहेल पीछे, दो बार और। और जब आप इनहेल करके एक्सहेल करेंगे तो मेक श्योर कि आप अपनी पूरी फीट को स्ट्रेच करें, अपनी काफ मसल, हैमस्ट्रिंग पूरा ऊपर तक इस स्ट्रेच को फील करें। और one last time, inhale and exhale. This time हम cow and cat stretch करेंगे। अपने टोज को बाहर की तरफ पॉइंट करें। मेक श्योर आपके नीज आपके हिप्स के नीचे रहें, आपके हैंड्स फर्मली आपके शोल्डर्स के नीचे रहें। अब इनहेल करते हुए हम स्ट्रेच आउट करेंगे, फुल डीप स्ट्रेच, अपनी चेस्ट खोलते हुए लोअर एब्डोमिनल मसल्स को फुल स्ट्रेच, थ्रोट चक्रा को स्टिमुलेट करते हुए ऊपर की तरफ देखेंगे। फिर एक्सहेल करते हुए अपनी नेवल को अपनी रीढ़ की हड्डी की तरफ खींचेंगे और ऐसा फील कीजिए जैसे यहाँ पर एक धागा बंधा है और वो धागे से आपको आसमान की तरफ खींचा जा रहा है। Full deep stretch. Again let's do it. Inhale, stretch up, exhale, tuck it in. बहुत अच्छे से अंदर की तरफ खींचते हुए, सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए अंदर। इसी मूवमेंट को आप फ्लो में भी कर सकते हैं और जब आप उस मूवमेंट को फ्लो में करते हैं तो आप अपने रूट चक्रा, मूलाधार चक्रा एंड स्वाधिष्ठान चक्रा, दोनों चक्रों को स्टिमुलेट करते हैं। Let's do it with the movement now, flow. Inhale and exhale. सांस भरते हुए अंदर, सांस छोड़ते हुए tuck it in, full deep stretch. Again सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए full deep stretch, tuck it in. One last time, inhale and exhale. अब काउ एंड कैट स्ट्रेच के बाद हम करेंगे चाइल्ड पोज। वो बहुत ही बढ़िया पोज है। आप इस आसन के बाद रिलैक्स करते हुए वज्रासन में जाकर बैठ सकते हैं। अगर वज्रासन करने में किसी को नीज में पेन आता है या किसी को स्ट्रेच आता है बहुत ज़्यादा अपने थाइज में, आप एक बड़ा सा कुशन या एक लंबा पिलो साइज अपने यहाँ पर रख सकते हैं, जिससे आपको सपोर्ट मिले सीधे बैठने के। आइए अब करते हैं हम चाइल्ड पोज। ये बहुत ही सिंपल पोज है और बहुत ही इफेक्टिव पोज है आपका स्ट्रेस रिलीव करने के लिए, आपके नर्वस सिस्टम को लाइट अप करने के लिए। इनफैक्ट इससे आपको आपके पेट में भी पूरा स्ट्रेच मिलता है और आपकी रीढ़ की हड्डी में भी अच्छा स्ट्रेच मिलता है। हमें ऐसा लगता है कि हम बहुत डिफ़िकल्ट पोज कर पाएंगे तो हमें उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, लेकिन बहुत सिंपल ऑफ द पोजेस करने पे आपको लाइफ में बहुत बेनिफिट मिल सकता है। लेकिन चाहिए ये कि आप उसे कंसिस्टेंटली कीजिए। आप हर दिन कुछ योग कीजिए, चाहे 10 मिनट कीजिए या 15 मिनट कीजिए। महीने में एक बार करने से आपको बहुत बेनिफिट नहीं होगा। और ऐसा नहीं उस दिन जब आप सोचें कि आज मुझे योग करना है तो आप इतना ज़्यादा कर लें, ओवर एक्सटेंड कर लें, ओवर स्ट्रेच कर लें, अपने मसल्स को पुल कर लें। तो आप जो भी मैं पोजेज आपको करवाऊंगी आप अपने कंफर्टेबल रेंज के अंदर रहकर करिए। आप बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेच मत कीजिए। अगर आपको किसी भी स्ट्रेच में क्रैम्पिंग का फील आ रहा है या ऐसा लग रहा है कि बहुत ही ज़्यादा एक शार्प पेन हो रही है किसी मसल में, तो आप उसी वक्त रुक जाएं और अपने आप को नॉर्मल स्ट्रेच करें। तो हम चाइल्ड पोज से स्टार्ट करते हैं। चाइल्ड पोज के लिए आप टेबल टॉप पोजीशन पे आ जाएंगे और धीरे से अपने घुटनों को जोड़ते हुए और अपने दोनों टोस को जोड़ेंगे। मैं आपको इसकी वेरिएशंस बताऊंगी। आ, कई लोग इस तरह से अपने ऊपर नहीं बैठ पाते हैं अपनी लेग्स के ऊपर, बिकॉज उनकी नीज़ में पेन होता है या उनकी थाइज में बहुत ज़्यादा you know stretch आता है। तो उस केस में आप अपने घुटनों को थोड़ा खोल भी सकते हैं। Yoga is for everyone. एक चार दो तीन चार पाँच साल के बच्चे से लेकर योग 80 तक के लिए बना है। ये हर किसी के लिए है, हर कोई इसको अब किसी भी एज में कर सकता है। जो ज़रूरत इस बात की है कि आप किसी ऐसे इंस्ट्रक्टर के साथ कीजिए जो आपको आपकी एज के हिसाब से वो आसन करवा पाए। तो आइए हम चाइल्ड पोज करते हैं। चाइल्ड पोज के लिए सांस भरते हुए आप फिर से टेबल टॉप पोजीशन में आएंगे और अब सांस छोड़ते हुए आप अपने हिप्स को अपने एंकल्स तक लेकर जाएंगे और अपने हैंड्स को पूरा स्ट्रेच करेंगे ओवरहेड। इसमें मैं आपको एक और वेरिएशन बताऊंगी जिसमें हम अपने हाथों को अपने टोस तक ले आते। Let's do it. A nice deep inhale सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने हिप्स को एंकल्स की तरफ लेकर जाइए और पूरा स्ट्रेच करते हुए अपने फोरहेड को नीचे लेकर आइए। जब आप ऐसा करेंगे, एक्सहेल करते हुए आप अपनी पूरी चेस्ट को, आप अपने टोर्सो का पूरा वेट अपने थाइस के ऊपर डालेंगे और स्ट्रेच करेंगे। अपनी रीढ़ की हड्डी को नीचे की तरफ स्ट्रेच करिए, अपने फोरहेड को ऊपर की तरफ स्ट्रेच करिए। इससे आपकी बॉडी से सारा ब्लड फ्लो आपकी ब्रेन की तरफ जाता है, आपके एंडोर्फिन्स को लाइट अप करता है, आपके नर्वस सिस्टम को लाइट अप करता है, आपके ईच एंड एवरी सेल को एक फील गुड हार्मोन पहुंचता है। इसको होल्ड करके रखिए। जब आप किसी भी आसन को होल्ड करेंगे, आप नियमित रूप से धीरे से सांस भरते हुए सांस को छोड़ेंगे और उस पोजीशन को स्ट्रेच करेंगे। जब भी आप इनहेल करेंगे, आप लेंथन करेंगे अपनी स्पाइन को। जब भी आप एक्सहेल करेंगे, आप उस पोज में डीप जाएंगे। थोड़ा सा और स्ट्रेच करिए नीचे की तरफ, अपने स्पाइन को पुश करिए आपका वेट ओवर द एंकल्स। और जब आप एक्सहेल करेंगे, पूरा फोरहेड नीचे की तरफ स्ट्रेच करते हुए इस आसन को आप चार से पांच ब्रेथ के लिए होल्ड करें। और अगर पॉसिबल है आपके शोल्डर्स मोबिलिटी के लिए आप अपने दोनों हाथों को अच्छे से स्ट्रेच करते हुए अपने पंजों के पास ले आए और फिर से इनहेल एक्सहेल करते हुए पूरी स्पाइन को स्ट्रेच करते हुए अपने फोरहेड को नीचे की तरफ प्रेस करेंगे, फुल डीप स्ट्रेच।
अब हम स्टार्ट करेंगे कोबरा पोज से, जिसे हम कहते हैं भुजंग आसन। ये बहुत बढ़िया आसन है जो आपकी पूरी स्पाइन को स्ट्रेच करता है और बहुत इफेक्टिव है उन लोगों के लिए जो अपनी चेयर पे बहुत लंबा लंबा टाइम बैठ के कंप्यूटर्स पे या लैपटॉप्स पे काम करते हैं और जिनके शोल्डर्स पूरा टाइम झुके रहते हैं। So this is a great stretch जो फॉरवर्ड बेंडिंग नहीं है, जो एक्चुअली बैकवर्ड बेंडिंग है और आपको पूरा स्ट्रेच मिलता है अपनी स्पाइन के लिए।
कोबरा पोज के लिए आप पंजों को खींच के रखेंगे, अपने ग्लूट्स को, हिप्स को स्क्वीज करेंगे, अपने कोर मसल्स को स्क्वीज करेंगे और फिर धीरे से सांस भरते हुए अपने शोल्डर्स को रोल बैक करते हुए, चेस्ट ओपन करते हुए ऊपर की तरफ देखें। यहाँ पर आपके अपने शोल्डर्स को स्क्रंच अप नहीं करना है, आपका नेक लाइन आपके शोल्डर ब्लेड्स के बीच में कोलैप्स नहीं करेगा, ये बहुत अच्छे से खुलते हुए रोल बैक करेगा। आपकी एल्बोज आपके हाथों के साथ स्क्वीज रहेंगी, सीधा ओवर एक्सटेंडेड नहीं रहेंगी। धीरे से ऊपर की तरफ देखते हुए स्ट्रेच करें और फिर सांस छोड़ते हुए नीचे। इस क्रिया को भी आप तीन बार करेंगे। Let's do it again. Inhale, squeeze, And rise up. आप अपने कंफर्टेबल पोजीशन के हिसाब से अगर सिर्फ यहाँ तक उठ सकते हैं तो यहाँ तक उठिए, ऊपर तक आ सकते हैं तो ऊपर तक आइए। आप देखें कि आपके स्पाइन कितना प्रेशर ले पा रही है आपके इस पोज से। धीरे धीरे आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती रहेगी। आइए अब कोबरा पोज भुजंग आसन के बाद हम करते हैं सेतु बंद सर्वांग आसन। ये बहुत ही इफेक्टिव पोज है और मेरा फेवरेट है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक स्ट्रेच बताना चाह रही थी कि जब आप लोग बहुत देर देर तक अपने टेबल्स और चेयर्स पे बैठ के काम करते हैं और अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है जिसमें आपको सिर्फ लैपटॉप पे काम करना है, आपकी कोई मीटिंग नहीं है, तो आप अपना लैपटॉप अपने सामने यहाँ रख के अपने कमर को पूरा बैक की तरफ स्ट्रेच करते हुए, ये बहुत ही इफेक्टिव है। ये आपको ब्रेक देगा वो एक कंसिस्टेंट चेयर वाले कॉन्स्ट्रिक्टिंग पोज से, स्ट्रेच करेगा आपकी सारी मसल्स, बैक बेंड करते हुए आपकी स्पाइन भी बहुत अच्छे से रिलैक्स करेगी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं ब्रिज पोज सेतु बंद सर्वांगासन, जो बहुत इफेक्टिव तरफ लिफ्ट करेंगे और ऐसा फील कीजिए जैसे आपकी टेल बोन, आपकी जो हिप बोन है, it is curving towards your nose. Let's do it again. दो बार और सिंपल इनहेल करते हुए धीरे से ऊपर की तरफ स्क्वीज करेंगे एंड एक्सहेल करते हुए रिलैक्स बैक। इस पूरी प्रोसेस में हम अपनी स्पाइन को आर्च नहीं करेंगे। अगेन वन लास्ट टाइम, थोड़ा सा इनहेल करते हुए स्क्वीज करेंगे पेल्विक फ्लोर मसल्स को, अपने ग्लूट्स को लिफ्ट अप करेंगे और रिलैक्स करते हुए नीचे आएंगे। अगर आपकी रीढ़ की हड्डी में पेन है, आप पहले इन वार्म अप्स को कीजिए, तीन की जगह दस बार कीजिए और फिर एक्सहेल करते हुए आप ऊपर की तरफ जाएंगे। From the knees to the shoulders it will be a straight line, that's how it is called bridge. आपके चिन आपकी चेस्ट पे टक रहेगा, स्टिमुलेटिंग योर थ्रोट चक्रा। आपकी आईज ऊपर की तरफ नहीं, आप ट्राई करें आपका गेज नीचे की तरफ रहे, जिससे आप चिन को ऊपर की तरफ स्ट्रेच नहीं करें। और अगर पॉसिबल है आप अपने दोनों हाथों की उंगलियों को इंटरलेस करते हुए अपने बैक की तरफ स्क्वीज करें। टू स्टार्ट विद आप बहुत ज़्यादा ओवर एक्सटेंड मत करें, इसको बेसिक रखें। होल्ड करें आप जितनी देर तक होल्ड कर सकते हैं, थर्टी सेकेंड्स, फोर्टी सेकेंड्स, और बहुत धीरे से होल्ड करते हुए सांसों को भरते हुए सांस छोड़ें। A nice deep inhale And exhale, inhale and exhale. ये ब्रिज पोज बहुत हेल्पफुल है आपके स्पाइन स्ट्रेच के लिए। जब आप ऊपर की तरफ ब्रिज में होते हैं तो आपका स्पाइन रिलैक्स्ड होता है, आपके नीज रिलैक्स्ड होते हैं, आपके एंकल्स रिलैक्स्ड होते हैं, आपके कोर मसल्स, आपके ग्लूट्स, आपके क्वाड्स, आपके काफ मसल्स, ये सब स्ट्रेच्ड होते हैं। इसलिए बहुत इफेक्टिव है आपकी फुल बॉडी की रिलैक्सेशन के लिए। आइए अब हम स्टार्ट करते हैं फिश पोज। इस कोरोना के टाइम में fish pose is very effective because it opens up your heart chakra. आपके लंग्स को डीपली ऑक्सीजनेट करता है ये फिश पोज। फिश पोज को करने के लिए मैं आपको दो वेरिएशंस बताऊंगी। एक है जिसमें आप अपनी टांगों को स्ट्रेट रखते हुए स्ट्रेच कर सकते हैं, लेकिन अगर आप फ्लेक्सिबल फील करें और अगर आप कर पाएँ तो आप अपने दोनों टांगों को, टोज को, फीट को जोड़ के बटरफ्लाई, तितली पोज में स्ट्रेच करें। अपनी दोनों टांगों को बटरफ्लाई पोज में स्ट्रेच करें। धीरे से अपने हाथों को अपने हिप्स के नीचे स्क्वीज करें। सांस को भरते हुए अपनी चेस्ट को ओपन करेंगे और लिफ्ट अप करेंगे और सांस को छोड़ते हुए अपने crown chakra, the top of your head को हम मैट पे लेकर जाएंगे। आप ये पूरी प्रक्रिया बटरफ्लाई तितली पोज में भी कर सकते हैं और आप ये पूरी प्रक्रिया अपनी टांगों को स्ट्रेट रख के भी कर सकते हैं। तो इनहेल करेंगे, अपने हाथों को नीचे की तरफ स्क्वीज करते हुए एल्बोज पे आएंगे और अपनी चेस्ट को लिफ्ट करेंगे, फुल स्ट्रेच। एक्सहेल करते हुए धीरे से अपने क्राउन चक्रा को मैट पे स्ट्रेच करेंगे, फुल डीप स्ट्रेच। इस तरह से चार से पांच राउंड्स ऑफ इनहेल एक्सहेल के लिए इसको होल्ड करेंगे। ये बहुत ही इफेक्टिव पोज है आपकी लंग्स की डीप ऑक्सीजनेशन के लिए, आपकी चेस्ट को ओपन अप करने के लिए। पूरा टाइम जब आप फॉरवर्ड बेंडिंग पोजीशन पे रहते हैं तो आपके सारे ऑर्गन्स क्राउड आउट हो जाते हैं और अपना ऑप्टिमल फंक्शन नहीं कर सकते। इसमें जिस तरह से आप अपने चेस्ट को खोल रहे हैं, आपकी लंग्स एक ऑप्टिमम स्ट्रेच में है और डीपली ऑक्सीजनेटेड हैं। होल्ड करें, इनहेल करें, एक्सहेल करें। अगर आपकी स्पाइन में प्रॉब्लम है और थोड़ा सा पेन चल रहा है तो आप इस पोज को अवॉइड कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर किसी की टेनिस बोन है और एल्बो में पेन है, वो भी इस पोज को अवॉइड कर सकते हैं। और धीरे से रिलैक्स करते हुए अपनी दोनों टांगों को स्ट्रेच करते हुए आप वापस आ जाएंगे। आइए हम स्टार्ट करते हैं ताड़ आसन से, जिसे हम माउंटेन पोज भी कहते हैं। और ये मेरा फेवरेट पोज है क्योंकि वो सब एक्सक्यूजेस जो हम देते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है, इसके लिए आपको किसी भी इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है। आप जिस जगह जैसे खड़े हैं, आप पाँच से दस मिनट के अंदर ये स्टैंडिंग पोजेस कर सकते हैं और इससे आपकी बॉडी को फुल स्ट्रेच मिलेगा, right from your toes till your head. That's why it is called a full ताड़ आसन और अ माउंटेन पोज। इसको स्टार्ट करने के लिए आप अपने पंजों को अपने हिप्स के नीचे रखें, स्क्वीज नहीं करेंगे टुगेदर, अपना बेस स्ट्रॉन्ग रखेंगे, आपका बैलेंस पूरा रहेगा। अपने हाथों को बाहर की तरफ रखेंगे और धीरे से सांस भरते हुए ऊपर की तरफ स्ट्रेच करेंगे। जब आप स्ट्रेच करेंगे, आप अपने फिंगर टिप्स को भी ऊपर की तरफ स्ट्रेच करेंगे। पूरा स्ट्रेच करते हुए खींच के रखेंगे। इसमें आप अपने पूरे ग्लूट्स को टाइट रखेंगे, काफ मसल्स को स्ट्रॉन्ग रखेंगे और एक्सटेंड करेंगे राइट फ्रॉम योर स्पाइन। आप होल्ड कीजिए इस पोज को four to five counts of breath. Inhale, exhale, inhale, exhale, inhale. अब सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे से आप नीचे आएंगे। जब आप नीचे आएंगे, you can feel the gush of blood into your finger tips. ऐसा आपकी पूरी बॉडी में होता है जब आप स्ट्रेचेस करते हैं, जब आसन करते हैं, लेकिन टच सेंस के कारण आप इसको बहुत आराम से अपने फिंगर टिप्स में फील कर सकते हैं। आप इसको तीन से चार बार कीजिए। नेक्स्ट पोज अब हम जो करेंगे वो है त्रिकोण आसन। अगेन त्रिकोण आसन एक बहुत ही इजी आसन है जो आप कहीं पर भी खड़े होके कर सकते हैं। त्रिकोण आसन करने के लिए हम धीरे से अपने लेफ्ट हैंड को इनहेल करते हुए ऊपर उठाएंगे, उंगलियों को आसमान की तरफ स्ट्रेच करेंगे, अपने कोर को टक इन करेंगे, अपने ग्लूट्स को टाइट रखेंगे और सांस छोड़ते हुए एक्सटेंड करेंगे। अब आप कितनी दूर तक एक्सटेंड करेंगे ये आपके कंफर्ट लेवल पे है, लेकिन आप फॉरवर्ड या बैक बेंड नहीं करेंगे। अगर आप यहाँ तक स्ट्रेच कर पाते हैं बहुत बढ़िया है, अगर आप थोड़ा नीचे तक स्ट्रेच कर पाते हैं वो भी बहुत बढ़िया है। योग में कोई भी परफेक्ट पोज नहीं होता है। जो पोज आप आज कर सकते हैं वो आज आपके लिए परफेक्ट है, जो पोज आप कल कर पाएंगे वो कल आपके लिए परफेक्ट होएगा। धीरे से अपने हाथों को नीचे ले जाते हुए स्ट्रेच करेंगे और फिर उंगलियों को ऊपर की तरफ करते हुए अपनी आंखों से अपनी फिंगर टिप्स को चेक करेंगे। Full deep stretch, core tucked in, inner thigh stretch, आपका groin, inner thighs, calf muscles completely stretch होंगे। आप एक मिनट के लिए भी अपनी बॉडी को लूज नहीं छोड़ेंगे और सांस भरते रहें और छोड़ते रहें। Try to equalize your breath. Inhale for a count of five,
And exhale for count of five. Again inhale for count of five. अब धीरे से सांस छोड़ते हुए हम राइट हैंड को ऊपर उठाएंगे। एक्सहेल करते हुए एक्सटेंड करेंगे लेफ्ट साइड को, full deep stretch. Forward bend नहीं करेंगे, बैक बेंड नहीं करेंगे, हम अपने ओब्लिक्स को स्ट्रेच करेंगे, अपने कोर मसल्स को टक करेंगे। ऐसा फील करिए कि आपको कोई साइड पुल कर रहा है। So consistency is a key. आप इसी तरह हमारे साथ news1 India पे जुड़े रहें। विश्व योग दिवस पे एक बार आप सबको फिर से मुबारक। करें योग, रहे निरोग। कोरोना टाइम्स में बहुत ज़रूरी है कि अब अपने घर में सेफ रहें और किसी ना किसी तरह से अपने आप को मूव करते रहें, चाहे वो योग हो, चाहे वो किसी भी और तरह का वर्कआउट हो। मैं meenal pathak आपसे इजाज़त लेती हूँ, फिर मिलूंगी। Thank you so much.